राहत मिली है पर कानूनी प्रक्रिया के तहत सुनाया जाएगा फिलाल जैकलीन को कोट से राहत मिली है लेकिन अभी भी आगे की रहा इतनी आसान नहीं है क्योंकि कई ऐसे डाउं पेच हैस में कई ऐसे सबूत है जो कि सीधे सीधे अभी सवालों के तौर पर जैकलीन को सामना करना पड़ सकता है और लगातार हमने बीते दुनों देखा था किस तरीके से एडी ने पूच्टाच के लिए जाकलीन को बुलाया था और कई महेंगे गिफ्ट्स यहां पर चंदरशेकर की ओर से उनको दिये गए थे और उसी को लेकर पूच्टाच लंबी उनसे चली थी हलाकि 15 नमंबर को अब जमानत पर फैसला आएगा जाकलीन का लेकिन आज उनको कोट से कुछ रहत जरूर मिली है लेकिन अब भी उनकी मुश्किलों भरी रह और जादा कठिन आगे हो सकती है और इस वक्त आनंद तिवारी भी हमारे साथ फोल लाइन पर जुड़ गए है आनंद और क्या डीटेल्स फिलाल शुरुवाती मिल पा रही है जी देखिया आज जैसे ही लंज के बाद जेकरिल फननडी पटियाला उसको पोची सबकी दिगा इस पर दी कि क्या उन्हें रेगुलर बेर मिलेगी या फिर उनकी मुश्केले बढ़ेगी लेकिन जैसे ही जस्ताब अपनी चेर पर बेटेश फोल देर के बाद ही उन्होंने तहाँ कि इस मामले में उनकी अंतरिम राहत जो है वो 15 तारीक सर बढ़ाई जाती है याने कि अब अगली बंगलवार को इस पूरे मामले की सुनवाई होगी चार वजे सुनवाई का वक्त मुकर्रर किया गया है उस वक्ते यह ते होगा कि जैकरिन फननन्डिस को जो एडी का मामला है उसमें क्या रेगुलर बेर मिलती है या जस्ता को ऐसा फैसरा सुनाएंगे जिससे की जैकरिन की मुश्केले कासी बढ़ जाएंगी क्योंकि दिल्ली पुलिस की यो डबलू भी इस पूरे मामले की जांच कर रही है और वहाँ पर भी जल्द एक कार्टिड फाइल होने व तो बड़ी खबर इस वक्की यही है कि जैकलिन फर्नैंडेस की बेल का जो पूरा मामला था उसे अब आगे बढ़ा दिया गया है जो फैसला है वो मंगलवार को आएगा पौरी तोर पर रहा जैकलिन फर्नैंडेस को मिल चुकी है पट्याला उस कोट के बार मैं मौजूद ह जैकलिन फर्नैंडेस अब से 2-3 मिनच पहले ही यहां से जा चुकी है मंगलवार को अब रेगुलर बेल मिलनी है जैकलिन फर्नैंडेस को या फिर नहीं शाम को चार बजे कोट की तरफ से ओर्डर सुनाय जाएगा 15 तारीख शाम को चार बजे तब तक के लिए अंतरम जमान मंगलवार जब फैसला आना है वो भी चार बजे का बक्त है तो रेगुलर बेल उन्हें मिल पाती है या फिर नहीं इसके उपर आगे फैसला होगा लेकिन इतना जरूर है कि कल कोट ने जिस तरह से ईजी को लताड़ा था उससे और आज अंतरम जमानत जो आगे बढ़ी है जो मुश्किल है वो थोड़ी काम होती हुए यहां पर जरूर दिखाई दे रही है मेरे सेयोगी आनन्द इस वक्त जुड़े में मेरे साथ आनन्द आगे बढ़ा दिया गया है अंतरम जमानत को और मंगलवार शाम चार बजे पैसला आना है आज क्या कुछ हुआ कोट के अ कुछ ही उसके बाद वो सीरे जस्ताब के रूम में गई और वहां पर सोड़ी दर के बाद ही जस्ताब ने पहले का कि चार बजे फैसरास नाएंगे लेकिन उसके बाद अचानक से कोट ने कहा इस पूरे मामले में जो जेक्रीन फोर्णाडी ते उसकी अंतरी मरास को अगले करी दिए इस उनवाई कि लोगान की एडी को यह कहा ता कि आप टेक एंट वाइस की कंडिशन नहीं रख सकते हैं कि आपका जब मन करेका किसी को आप गिरफ़तार करें और आपका मन करेका थे वो उसको आप आरोपी बना के इंगश्टी करें कराएंगे उस पर एडी का कहन दिया और कहा ता कि जांच एजन्सी की जांच अभी तक जारी है और आगे जांच में अगर कुछ ऐसी चीजे पाए जाती है जिसमें लगता है कि जेकिन फननडी इस पूरे मामले में उनकी भूमिका थी तो उनकी गिरफ़तारी की जाएगी या उनके इलाफ जो कड़ी तो दोनों पक्षों के जो दलील है वो पूरी ओचाए जागाता है जागाता है दलीज दीगी थी कि वो देश पोड़के नहीं भाग रही है और वो पांच बार एडी की फूसाज में शामिल हो तुकी है लेकिन एडी की तरफ से कहा गया ता कि साच करोर रुपे के गिप को तो दोनों पक्षों के जो दलील है वो पूरी हो चुकी है अब सिर्फ रेगूरल बेल के उपर फैसला आना बाखी बचा रह गया है आज हलाकी यह उमीद की जा रही थी कि फैसला आ जाएगा लेकिन अंतरम जमानत को आगे बढ़ा दिया गया है अब यह देखना होगा कि म झाल